कैमूर के रामगढ़ दुर्गा मंदिर में वैश्य समाज के लोगों ने भगवान सहस्त्र बाहु अर्जुन का जन्मदिवस मनाया। वहीं इस मौके पर वैश्य समाज के पदाधिकारी और लोगों ने भगवान अर्जुन के तैल चित्र पर पुष्प अर्पित कर नमन किया।
आज भगवान राजराजेश्वर सहस्त्राबाहु अर्जुन जी के जन्म तिथि मनाने के साथ साथ वैश्य एकता का एक होने के लिए, एकता बढ़ाने के लिए हम लोग आपस में आज बैठे हैं कि इसी भगवान सहस्त्रबाहु के जन्मदिन पर हम सारे वैश्य एक हों।
अरवल के एसके चंदा हाई स्कूल मैदान में फुटबॉल टूर्नामेंट के फाइनल मैच का आयोजन किया गया। इस मैच में मैनपुरा ने रोहतास को 3 गोल से हराकर कप अपने नाम किया। वहीं man of the match Vivek Kumar को मिला। JAHNABAD में संत निरंकारी बाबा ट्रस्ट द्वारा रक्तदान शिविर का आयोजन किया गया। शिविर का उद्घाटन स्थानीय विधायक सुधा यादव ने किया। इस दौरान उन्होंने लोगों से बढ़ चढ़कर रक्तदान करने की अपील की। आपको बता दें कि शिविर में बड़ी संख्या में युवाओं ने रक्तदान किया।
ये विधायक जी भी आए थे, सुधा यादव जी, जो ब्लड डोनेशन कैंप का उद्घाटन भी किए। और मेन इस मिशन का उद्देश्य है कि रक्तदान से के बिना, रक्त के बिना कोई आदमी अपना जीवन नहीं तोड़े। इतना ब्लड बैंक में रक्त हो जिससे कि किसी भी आदमी को बचाए, जिंदगी को बचाया जा सके।
हम JAHNABAD के विधायक होने के नाते, सेवक होने के नाते संत निरंकारी चैरिटेबल ट्रस्ट के सभी साथियों को, सभी सहयोगियों को हम कोटि सा बधाई और धन्यवाद देते हैं। आज रक्तदान शिविर करके जो यह संदेश दे रहे हैं बड़ा सुखद है।
JAHNABAD में घोसी सड़क के पास एक महिला को गोली मारकर घायल कर दिया गया। घायल महिला की पहचान अमथुआ निवासी संजना कुमारी के रूप में हुई है। बताया जा रहा है कि बाजार से लौटने के दौरान अज्ञात बाइक सवारों ने लूटपाट के नियत से गोली चलाई। वहीं महिला को बेहतर इलाज के लिए PMCH refer कर दिया गया है।
मार्केट से घर जा रहे थे।
अच्छा।
तो रास्ते में मार के निकल गए।
अच्छा, आप बाइक से जा रहे थे? और कौन थे साथ में आपके?
मेरे देवर।
कौन थे?
मेरे देवर थे।
उनका नाम क्या हुआ?
अर्जुन।
अर्जुन।
GAYA के बाराचट्टी थाना क्षेत्र के महुआरी गांव में नक्सलियों और पुलिस के बीच भिड़ंत हुई, जिसमें 10 लाख के इनामी नक्सली नेता को पुलिस ने मार गिराया। वहीं इसके पहले नक्सलियों ने भी मुखिया प्रतिनिधि वीरेंद्र यादव को मौत के घाट उतार दिया था। वहीं घटना के बाद अब पुलिस का सर्च अभियान जारी है। जमुई के झाझा में मवेशी भगाने के चक्कर में एक 60 वर्षीय बुजुर्ग कुएं में गिर गए, जिसके बाद दम घुटने से उनकी मौत हो गई। वहीं मृत व्यक्ति की पहचान कैलू रविदास के रूप में हुई है। वहीं घटना की सूचना मिलने के बाद पुलिस ने शव को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। जमुई के झाझा में जमीनी विवाद के कारण एक दर्जन लोग घायल हो गए। वहीं एक व्यक्ति की मौत हो गई है। दरअसल छुछनरिया गांव में बेनी मंडल और गोपाल मंडल के बीच विवाद हुआ। वहीं घटना की सूचना पाकर पुलिस मौके पर पहुंचकर मामले की छानबीन में जुट गई है।